लेकिन दोस्तों यहां पर प्रॉब्लम क्या है कि कंपनी इसका दिन मदिन प्राइज बढ़ाते जा रहे है अब यार मिझे ऐसा लगता है कि कंपनी को इतना जादा जो प्राइज आ इस बाइक का नहीं बढ़ाना चाहिए यामा की जो एबजेट FI है वो बहुत ही एकदम नॉर्मल टैप की बाइक है ना इसमें कोई जादी पावर मिलती है ना इसमें कोई जादा फीचर मिलता है ना इसमें यूजडी फॉक सस्पेंशन मिलता है बट इसका जो प्राइज है काफी जादा कर दिया है कंपनी ने लिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अगर चैनल पर पहली बराया है तो सब्सक्राइब करना बिल के अकन कौन करके जरूर जाइएगा बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में आपको बताना चाहूंगो दूस्तों यामा की जो एबजेट है यह आप लोगों हमारे है रैपुर्ट चतिजगर में औरोड प्राइस अराउंड 1,35,000 एक लाग 35,000 रुपए के आसपास की जो है औरोड प्राइस देखने को मिलती है तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों बाइक का जो प्राइस है वो कितना जादा हो चुका है देखिए प्राइस का जा जादा पावर जनरेट कर देती है और इससे जादा अच्छा माइलेज भी निकाल कर देती है और इससे अच्छा फीचर भी निकाल कर देती है कंपनी ने अभी तक इस बाइक में कुछ मेजर अब्रेट नहीं किया है पिर इसके प्राइस काफी जादा हो चुके है तो आई